Hello friends, welcome back once again to a very very interesting day. आज का हमारा एनालिसिस कैसे रहा मुझे कमेंट करके बताना कि जैसे कल कहा था कि अगर गैप डाउन हुआ, डे लो के ऊपर नहीं गया मार्केट, और कहाँ तक जा सकता है, ये सब डिटेल में एक्सप्लेन किया था। 15,450 के लेवल्स आपको याद रहेंगे और at the same time Telegram channel पे भी अपडेट किया था कि एग्जैक्टली रिवर्सल कहाँ हो सकता है नीचे के यहाँ से। और आप, आप देखोगे तो वहीं से आज के दिन में अच्छा खासा एक रिवर्सल हुआ, फिर साइडवेज मूवमेंट हुआ। तो अब हमें देखना है कि कल मार्केट में क्या हो सकता है। बट उसके पहले दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे। कल हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग कंपटीशन है MMTC का Champion। तो सबसे पहले मैं वो कंपटीशन के बारे में बताना चाहूँगा। ये कंपटीशन है क्या? तो ये रहा MMTC का Champion। आप इसको ज्वाइन कैसे कर सकते हो? तो वेरी सिंपल, आपको Nifty intraday trading and technical analysis का जो टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन करना पड़ेगा। ओके, वहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा कि आप देख सकते हो ये पूरा हमारा चैंपियनशिप राउंड है क्या, ऐप इंस्टॉल कर सकते हो। वहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक 15 मिनट का मैंने वीडियो बनाया है समझाने के लिए कि कैसे कैसे क्या क्या होगा। बट अगर आपको इसके बारे में शॉर्ट में जानना है तो मैं बता देता हूँ, ये बहुत ही सिंपल चैंपियनशिप है। यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, जस्ट कल के दिन में आपको क्या करना है कि तीन ट्रेड्स लेने हैं, बस तीन ट्रेड्स, ना ज़्यादा ना कम, कम आपके ऊपर है, बट तीन ट्रेड लेने हैं। यहाँ पे अमाउंट बिल्कुल मैटर नहीं करता है। समझो आपने एक Nifty का लॉट लिया या एक बैंक Nifty का लॉट लिया, या आपके पास पैसे ही नहीं है, आपने वर्चुअल ट्रेडिंग की नियो स्टॉक्स के इसमें से, नियो स्टॉक का लिंक भी मैं टेलीग्राम में डाल दूंगा। तो आ, आपको क्या करना है कि आ, जो भी आपका हाईएस्ट परसेंटेज प्रॉफिट होगा, यानी कि समझो आपने पचास रुपये में एक कॉल लिया और वो कल के दिन में सौ हो गया, ओके, तो आपका प्रॉफिट परसेंटेज हंड्रेड हो गया। फैंटास्टिक, राइट? तो अगर आपका सबसे ज़्यादा परसेंटेज प्रॉफिट रहेगा, यानी कि डेढ़ सौ टक्का, दो सौ टक्का, तो आप Champion बन जाओगे। ओके, आपको क्या करना है, वेरी सिंपल, ऐप में एक जगह पे गूगल फॉर्म दिया हुआ है, MMTC के Champion का जो कोर्स है इसके नीचे गूगल फॉर्म दिया है, वहाँ पे आपका नाम, ईमेल एड्रेस और परसेंटेज कितना प्रॉफिट हुआ वो डालना है। फिर क्या करेंगे, और ये पूरा दिन तक कंपटीशन चलेगा, साढ़े सवा नौ से साढ़े तीन तक। और जैसे ही मार्केट ख़त्म होगा आपको वो गूगल फॉर्म में आ, अपनी एंट्री डिटेल्स भेजनी है। उसके बाद क्या होगा, तो जो जिसका भी परसेंटेज सबसे ज़्यादा होगा, हम सिंपल एनीडेस्क से उसका मीन्स जो ट्रेड किया है उसका कंफर्मेशन करेंगे और इमीडिएटली हम विनर्स को डिक्लेयर करेंगे और एक छोटा सा इंटरव्यू लेंगे कि आपने ये कैसे किया। So it is very very interesting competition, बहुत सिंपल रखा है, कुछ भी नहीं है, जस्ट तीन ट्रेड्स लेना है। अगर आपने अच्छा खासा परसेंटेज रिटर्न में प्रॉफिट कमाया, हमें बताइए, हम आपको अवार्ड्स देंगे। यानी कि जो सबसे पहला जिसने हाईएस्ट परसेंटेज कमाया रहेगा उसको तीन हज़ार, उसके बाद वाले को दो हज़ार और फाइनली हज़ार। ये अब हम टेस्ट कर रहे हैं, ओके। अगर ये जैसे जैसे सक्सेसफुल होगा तो आप पकड़ लो अमाउंट टेन थाउजेंड हो जाएगी, उसके बाद में ये सक्सेसफुल हुआ तो ट्वेंटी थाउजेंड हो जाएगी, थर्टी थाउजेंड हो जाएगी। सो इट ऑल डिपेंड्स कि आप ये जो कंपटीशन है उसको कितना पॉपुलर करते हैं। फिर हम हर हफ्ते या हर दो हफ्ते के बाद बार-बार ये कंपटीशन लाएंगे और ये बहुत ज़रूरी है कि आप ये कंपटीशन को सक्सेसफुल करें। तो सबसे पहले क्या करना है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। उसके बाद में क्या करना है, Tushar Ghone ऐप इंस्टॉल करके ये कंपटीशन का जो फ्री कोर्सेज में रखा है उसको देखना है। हार्डली पंद्रह मिनट का है और कल पार्ट लेना है, तीन ट्रेड लेने हैं। जो भी हाईएस्ट पैसा इररिलेवेंट है, पैसे एक लॉट कितने भी लॉट्स ले सकते हैं आप। अगर पैसा नहीं है वर्चुअल ट्रेडिंग कर सकते हो। वर्चुअल ट्रेडिंग के भी लिंक मैं दे दूंगा नियो स्टॉक ट्रेडर पे। आपको बस और बस जो सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाएगा उसको हम प्राइस देंगे और वैसे तीन जन को हम देंगे। With this let us quickly start with our remaining analysis. Those who don't know me, my name is Tushar Ghone and I am a SEBI registered equity research analyst. And यहाँ पे मैं कुछ भी टिप्स और एडवाइजरी नहीं दे रहा हूँ। Whatever I am teaching here it's purely for educational purpose. जैसे मैंने कहा, अगर इंट्राडे करना है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, अगर स्टॉक मार्केट के बहुत सारे फ्री कोर्सेज चाहिए तो ऐप इंस्टॉल करना। और यहाँ पे अब टाइम आता है Nifty और बैंक Nifty का एनालिसिस करने के लिए। अब यहाँ पे एक बार मुझे ग्लोबल मार्केट आपको दिखाना है। ये ग्लोबल मार्केट हो गया, ओके, और ये हो गया एस एन पी 500। अब जो इंडियन मार्केट का हाल है वही ग्लोबल मार्केट का हाल है, हरामी पैटर्न बन गया है, ओके। और अगर इसके ऊपर जाएगा तो बुलिश, इसके नीचे अगर ग्रीन कैंडल बनते जाएगी तो बेरिश। अब मेरा व्यू क्या है ये भी आप देख लो। अभी यहाँ पे थोड़ा सा ऑब्जर्व करो आप, आपको आइडिया आ जाएगा कि ग्लोबल मार्केट में क्या होने वाला है। यहाँ पे अगर आप देखोगे ना, ये वेव, ये वेव, ये थोड़ा सा वेव, ये रेजिस्टेंस को रीटेस्ट किया, सब सॉरी सपोर्ट को रीटेस्ट किया, ऊपर चला गया, नीचे आ गया, ओके। और ये वेव और ये वेव ऑलमोस्ट सही है, और ये देखोगे आप बहुत स्टीप वेव है, ओके, तो क्या यहाँ पे सब कुछ ख़त्म हो जाएगा, यानी कि क्या मार्केट बुलिश बनेगा? मैं आपको कहूँगा ये पॉइंट ऑफ रिवर्सल बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर मार्केट 4150 के ऊपर अगर जाता है तो मैं कहूँगा कि यस, कुछ चांसेस है बुलिशनेस के, उसके पहले कुछ भी पॉसिबल नहीं है। लॉन्ग टर्म में मार्केट कहाँ पे जा सकता है आप देखोगे, हार्डली 38.2 कवर किया है, 61.8 तक जा सकता है। इसका मतलब क्या है, 3733 चल रहा है, 32,000 तक आने के चांसेस है। तो 32,000 तक अगर मार्केट आएगा मैं सरप्राइज नहीं होऊँगा। उसके बाद में थोड़ा सा टाइम पास और फिर ऊपर जाने की कोशिश। तो प्रेजेंटली जो कंडीशन है मेरे हिसाब से आ, इतने जल्दी बुलिशनेस नहीं आने वाला है। 4150 के ऊपर अगर एस एन पी चला गया तो बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है, सपोर्ट भी ले रहा है पूरी तरीके से, प्रीवियस हाई के भी ऊपर जा रहा है। It will be really fantastic. तो लॉन्ग टर्म में भी एस एन पी 500 के लिए मेरा मूव, मेरा व्यू बेरिश है। अभी भी अच्छा खासा 10-15% एस एन पी को और गिरना है, जो धीरे धीरे गिरते रहेगा। तो इंडियन मार्केट भी अकॉर्डिंगली 6-7% गिरेगा, तो आप ज़्यादा सरप्राइज मत होना। 10% तक गिर सकता है, you have to stay calm. Okay, तो ये हो गया क्विकली ग्लोबल मार्केट का हाल। अब मैं आऊँगा हमारे Nifty के ऊपर। ओके, या यहाँ पे आप देखोगे ना, ये Nifty का चार्ट है and straight away I will take you to hourly chart. मैं अब यहाँ पे टाइम पास नहीं करूँगा। यहाँ पे हुआ क्या है आप देखोगे, कंटिन्यूएशन पैटर्न है, up down up down, right. अब यहाँ पे कल के दिन में अगर इसके नीचे चला गया, यानी कि ये जोन के नीचे चला गया 15,375, 15,375 के नीचे चला गया, तो आप समझ लो कि वापस सेलर्स मार्केट में आ गए और वापस कहाँ तक लेके जाएंगे, 15,200 तक। तो 15,375 जो एक दिन छोड़ के बहुत इंपॉर्टेंट था, राइट। यहाँ पे मैंने बताया था, बाद में ऊपर चला गया था परसों के दिन में जो ये किया था। अब घूम फिर के हम वहीं पे आ गए हैं। तो कल अगर आपको ये जोन के अंडर कैंडल बनते हुए दिख रही है, रेड कैंडल, तो अलर्ट रहना, क्योंकि 15,200 आने के बहुत ज़्यादा चांसेस है, 15,200। ओके, और यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट, मॉर्निंग को ही एक्शन दिखेगा, राइट। मॉर्निंग को ही एक अच्छा खासा आपको एक्शन मिलेगा, तो मॉर्निंग में थोड़ा सा अलर्ट रहना। क्यों मैं ये ऐसे कह रहा हूँ, तो बहुत बहुत सिंपल कंसेप्ट है, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो ये लाइन ऑफ एक्शन पे है। ओके, 15 मिनट्स चार्ट में देखता हूँ, दिखाता हूँ मैं। ओके, अगर समझो आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पे कैंडल फॉर्म होती दिखाई दे रही है 15,375 के नीचे, ओके, ये जो रेजिस्टेंस है उसके ऊपर जा ही नहीं रही है, ओके, तो फिर आप क्या करोगे, 15,200 तक ये करोगे। अब ये कैसे बनेगा, ये स्टॉप लॉस, ये एंट्री, ये वाला टारगेट। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये जोन के नीचे ओपनिंग होनी चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, और इमीडिएटली लेना नहीं है, वो भी एक बहुत, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ मैं कहूँगा, इमीडिएटली लेना नहीं है, उसको सस्टेन होने होते देना है, क्योंकि बहुत अच्छी मूव आने वाली है। ओके, जो ये जहाँ पे भी 15, ये लाइन जो है ना, ये लाइन, ये लाइन, ये लाइन आप ड्रॉ भी कर सकते हो। यस, ये 15,380 की जो लाइन है उसके नीचे कैंडल बन गई, ऊपर रीटेस्टिंग भी ट्राई किया, ये भी दिखा देता हूँ कैसे होगा। रीटेस्टिंग भी ट्राई किया, पूरी तरीके से ऊपर ना जा, नहीं जा पा रही है, नीचे आ गई। फिर आप क्या करोगे, ये वाला जो टॉप है, ये स्टॉप लॉस, ये वाला एंट्री, ये वाला टारगेट। ओके, अब आप बोलोगे ये सब होने के कितने चांसेस है, तो मैं कहूँगा ये होने के 70% चांसेस है। ओके, और 30% चांसेस रिवर्सल के है। तो आप बोलोगे अगर ऐसा है तो मैं कब रिवर्सल लूँ, मैं कब लॉन्ग के बारे में सोचूं। पहला मैं ये कहूँगा, देखो 70% का व्यू है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि मार्केट अगर कल घूम गया, दिखा रहा है कि मुझे ऊपर जाना है, तो भी आप पकड़ पकड़ के पकड़ पकड़ के पुटी खरीद रहे हो, ये गलत है। अब भी के लिए मार्केट बेरिश लग रहा है, बट जैसे ही मार्केट बुलिश रिवर्सल का साइन दिखाएगा तो आप लॉन्ग साइड पे आना चालू हो जाओगे। ये कैसे दिखाएगा आपको, पहले मैं कहूँगा कि आप पूरा ये दिमाग में बिठा लो, पूरा दिमाग में बिठा लो कि कल के इसमें पुट कब लेना है। अगर ये दिमाग में बैठ गया तो बाद में मैं आपको बोलूँगा कि कॉल कब लेना है। और जो कहते हैं कि नहीं आप दोनों साइड पे बताते हो, ये भी बताते हो, ये भी बताते हो, तो आपका ही जीत होगा, वैसा लॉजिक नहीं है। यहाँ पे क्या होता है कि मार्केट एक रेंज बाउंड मूवमेंट में रहता है। Okay, most of the time आप देखोगे ना, मार्केट एक रेंज बाउंड मूवमेंट में रहता है। यहाँ पे भी देखो ऐसा है क्या मार्केट, नहीं, it's in a range bound movement, right.
तो हमें इंडिकेशन चाहिए रहता है कि नीचे कहाँ पे जाना है, ओके, और ऊपर कौन से लेवल पे जाना है, ओके, क्योंकि हम इंट्राडे कर रहे हैं। अगर आप वीकली करोगे, मैं कहूँगा यस, आप देख लो दो तीन महीने में आराम से चौदह हज़ार तीन सौ या चौदह हज़ार पाँच सौ आएगा, तभी मुझे कुछ ऊपर नीचे का कंसेप्ट नहीं चाहिए। बट हम छोटे टाइम फ्रेम में ट्रेड कर रहे हैं जहाँ पे मार्केट डाउन डाउनवर्ड फॉल में भी ऊपर जाने के चांसेस है, थोड़े समय के लिए क्यों ना हो। तो ऐसे हम समय पे, ऐसे कंडीशन में हमें मालूम रहना चाहिए कि हम ऊपर के बारे में कब सोचेंगे, नीचे के बारे में कब सोचेंगे, ना ही कि जस्ट कुछ भी हो गया दिमाग में पुट लेके बैठेंगे, भले मार्केट ऊपर के तरफ जा रहा है, नहीं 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 आपने पुट बोला था मैं पुट लूँगा, ये सब मत करना, ओके। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे थोड़ा सा आपको, मुझे पता है कि स्क्रीन शेयर नहीं किया है, मैं आपको स्क्रीन शेयर करके दिखाऊंगा, ओके। वापस थोड़ा सा आपको दिमाग में सेट होना चाहिए मैं क्या बोल रहा हूँ, थोड़ा सा ध्यान देना, ओके। यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, वापस एक बार आपको क्लियर कर देता हूँ। ये हो गया वीकली चार्ट।